हलो दोस्तों आज मैं आपके साथ बहुती टेस्टी मज़िदार चटपटे मसालेदार बैंगन फ्राई की रेसेपी शेयर करने जा रही हूँ और यकीन मानिये दोस्तों अगर आप इस तरह से बैंगन की सबजी बनाएंगे तो घर में इसे सभी बड़े शौक से खाएंगे साथ ही इसे बनाना भी बहुत ही आसान है और ये बहुत ही कम समय में बनकर तयार हो जाते हैं तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं मसालेदार बैंगन फ्राई मसाला बैंगन फ्राई बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम छोटे वाले बैंगन लिए हैं यह देखिए इसे मैंने पानी से अच्छे से वाश कर लिया है तो सबसे पहले हम इसके यह जो उपर वाला हिस्सा है इसे निकाल देंगे यह देखिए इस तरह से और इसे निकालने के बाद इसमें ऊपर थोड़े से काटे हैं छोटी छोटी इसे भी हम इस तरह से हटा देंगे और इसके बाद हम उपर से इस तरह से इसमें कट लगा लेंगे जिसे की मसाला बैंगन में अच्छे से एब्जोब हो जाएगा ये देखे और इसी तरह से हम सभी बैंगन काट कर तयार कर लेंगे और इसे हम पानी में डाल देंगे और पानी में डालने से पहले हम इसमें आदा छोटी चमच नमक मिला देंगे जिससे की बैंगन काले नहीं पड़ेंगे तो नमक को अच्छे से मिक्स कर देते हैं पानी में और बैंगन को इस तरह से हम काट कर पानी में डालते जाएंगे तो ये देखिए दोस्तों सभी बैंगन मैंने काट कर पानी में डाल दिये हैं लगमक एक मिनिट के लिए मैंने इसे पानी में रख लिया है और अब इसे हम अच्छे से वाश कर लेंगे और इसे पानी में से निकालने के बाद अब हम इसे फ्राई करेंगे तो बैंगन को फ्राई करने के लिए गैस फर मैंने कड़ाई रख दी है यह देखिए और इसमें एक बड़ा चम्मच ऑईल गरम कर लिया है ऑईल अच्छे से गरम हो चुका है तो इसी समय पर हम इसमें बैंगन डाल देंगे जो हमने काट कर रखे हुए है तो यह देखी दोस्तों सभी बैंगन मैंने कड़ाई में डाल दिये हैं और इसी समय पर हम दाल देंगे आदा चोटी चम्मच नमक नमक पिलाने से दोस्तों यह जो बैंगन है फीके नहीं लगेंगे अंदर तक मसाला अच्छे से इसमें एबजोब हो जाएगा और अब इससे हम इस तरह से उलट पलट करके फ्राई कर लेंगे हमें बैंगन को हाफ कूप करना है तो गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और इसे उलट पलट करके हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे और इसी के साथ अब हम इसे ढख देंगे और ढख कर इसे तीन से चार मिनट के लिए फ्राई होने देंगे तो लगबग चार मिनिट हो चुके हैं बैंगन को फ्राई करते हुए मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लिया है और बैंगन हमारे हाफ कुक हो चुके हैं ये देखिए और अब इसे हम अलग बरतन में निकाल लेंगे तो बैंगन को फ्राई करने के बाद कड्याई में एक बड़ा चमच ओयL और गरम कर लिया है इसमें हम डाल देंगे एक चमच जीरा थोड़े सा चटकने देंगे जीरे को साथ ही इसमें हम डाल देंगे दो प्याज जिससे मैंने बारीक काट लिया है और अब इसे हम mix कर लेंगे और प्याज को भूल लेंगे हलका सुनेरा होने तक तो प्याज यहाँ पर हलका सुनेरा हो चुका है इसी समय पर हम इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च जिसे मैंने लंबे टुकडों में काट लिया है और अब इसमें हम डाल देंगे 2 चमश लैस हुनादरक का पेस्ट और अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भूने देंगे लैसुनादरक का कच्चापन खतम होने तक लगभग 1-2 मिनिट के लिए तो लैसुन अद्रग भी हमारा हलका सा भून चुका है और अब मैंने यहाँ पर दो टमाटार लिये हैं इसे मैंने कद्दूकस कर लिया है और अब इसे भी हम मिक्स कर लेंगे सभी चीजों के साथ में और जैसे ही टमाटार अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें नमक मिला देंगे तो एक चमच नमक लिया है आप अपने टेस्ट के साथ से नमक कमिया ज़्यादा कर सकते हैं तो नमक को भी मिला लेते हैं और नमक को मिक्स करने के बाद अब इसे हम ढख देंगे और ढपकर इसे 2-3 मिनिट के लिए पकने देंगे तो ये देखिए दोस्तों 3 मिनिट के लिए मैंने अच्छे से टमाटर को पका लिया है और अब इसमें हम बाकी के मसाले भी आड़ कर देंगे तो एक चौथाई चमच हल्दी का पाउडर लिया है इसे डाल देंगे साथ ही इसमें डाल देंगे एक चमच धनिया पाउडर अब इसमें हम मिला देंगे आदा चोटी चमच लाल मिर्च का पाउडर आदा चोटी चमच गरम मसाला और अब मैंने यहां पर तीन से चार चोटे चमच भुनी हुई मुंफली का पाउडर लिया है इसे भी हम कडाई में डाल देंगे दोस्तों इससे टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है और ग्रेवी भी गाड़ी हो जाती है तो सभी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लें और इसे भी हम मिला लेंगे और अब इसे हम ढख देंगे और ढखकर ISSO 2-3 मिनिट के लिए पकने देंगे तो मसाले को पकाते हुए लगबख तीन मिनिट और हो चुके हैं ये रेखिए मसाला अच्छे से पक चुका है और ओइल भी उपर आ गया है इसी समय पर हम इसमें डाल देंगे फ्राई किये वे बैंगन और बैंगन को मसाले में डालने के साथ इसमें हम डाल देंगे आधा गलास के लगबख पानी और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसे हम ढख देंगे और ढखकर इसे 3-4 मिनिट के लिए पकने देंगे जिसे की बैंगन में भी मसाला अच्छे से अबसर्ब हो जाएगा तो लगबग चार से पांच मिनिट के लिए बैंगन को मैंने और पका लिया है और ये देखिए बैंगन अच्छे से पक चुके हैं मैं आपको दिखाती हूँ और ये हमारी टेस्टी मसाले दर बैंगन फ्राई की सबजी बनकर विल्कुल तयार है और इसी के साथ अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारिक कटा हुआ हरा धनिया मिक्स कर देंगे इसे और अब हम गैस बन कर देंगे और सबजी को हम गर्मा गरम सर्व करेंगे तो ये लीजे दोस्तो बनकर तयार है हमारी बहुती टेस्टी चटपटी मसालेदार बैंगन फ्राई आप इसे एंजोई कर सकते हैं गर्मा गरम फुल के पराठे के साथ में खाने में ये बहुती टेस्टी लगती है और यकिन मानिए दोस्तो इस तरह से बनाएंगे तो आपको ढाबे वाले बैंगन फ्राई का टेस्ट आएगा तो आप भी इसे जरूर बनाएए और मेरी इस रेसेपी को अपनी फैमली के साथ एंजोई कीजिए रेसेपी पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए इसी के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बैल आइकन को प्रेस कीजिए मिलती हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई